सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel Samrat medical knowledge को और साथ में दबाएं बेल आइकन को हमारे सभी वीडियो देखने के लिए।
नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे profine 100 capsule के बारे में। profine brand name है, इसका जेनरिक नेम या composition progesterone है। इसके प्रत्येक capsule में progesterone 100 mg पाया जाता है। इस capsule को Akums drugs and pharmaceuticals limited द्वारा बनाया जाता है और marketing Aristo pharmaceuticals private limited द्वारा किया जाता है, जो 10 capsule के स्ट्रिप में एक सौ उनसठ रुपया की कीमत पर किसी भी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाता है। इस video के माध्यम से जानेंगे profine 100 mg capsule का उपयोग कौन-कौन si bimari ko theek karne ke liye Kiya jata hai, इस capsule का upyog kaise Kiya jata hai, किस रूट से Kiya jata hai, इस capsule का upyog karne ke bad क्या-क्या dusprabhav ho sakta hai tatha profine 100 mg capsule के upyog karne ke dauran aur कौन-कौन si dawai nahin Lena chahie, इन सारी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। profine 100 mg capsule female hormonal capsule है। इसका उपयोग महिलाओं में होने वाला हार्मोनल इम्बैलेंस के वजह से जो प्रॉब्लम होता है उसे ठीक करने के लिए Kiya jata hai. जैसे महिलाओं में progesterone हार्मोन के कमी के कारण बार-बार गर्भपात हो जाता है, टेस्ट किट में प्रेगनेंसी टेस्ट किट पॉजिटिव बताता है, अल्ट्रासाउंड करने पर भी पता चलता है प्रेगनेंसी कंसीव किया हुआ है, लेकिन हार्मोनल इम्बैलेंस के वजह से अबॉर्ट हो जाता है, ख़राब हो जाता है। ऐसा परेशानी बार-बार ना हो, प्रेगनेंसी अबॉर्ट ना हो, ख़राब ना हो, इसके लिए गायनेकोलॉजिस्ट द्वारा profine 100 mg capsule को प्रिस्क्राइब Kiya jata hai. amenorrhea में, अनार्तव में जब महिलाओं या लड़कियों में मानसिक या शारीरिक प्रॉब्लम के वजह से या अन्य कारण से मासिक स्राव समय से नहीं होता है, कभी-कभी मासिक स्राव रुकने के पाँच दिन बाद भी ब्लीडिंग होने लगता है या आगे या आगे पीछे होने लगता है, उचित समय पर नहीं होता है, तब भी गायनेकोलॉजिस्ट द्वारा profine 100 mg capsule को प्रिस्क्राइब Kiya jata hai. profine 100 mg capsule का उपयोग गर्भावस्था में किसी प्रकार के कठिन काम करने से या किसी प्रकार के चोट लगने से या गर्भावस्था में सेक्सुअल एक्टिविटी अधिक होने से गर्भपात होने का जो लक्षण सामने आता है, महिलाओं को ब्लीडिंग होने लगता है, पानी गिरने लगता है, तब भी गायनेकोलॉजिस्ट द्वारा अन्य दवाइयों के साथ profine 100 mg capsule को प्रिस्क्राइब Kiya jata hai.
अब जानेंगे profine 100 mg capsule का उपयोग kaise Kiya jata hai। तो इसका उपयोग 100 mg से 400 mg प्रतिदिन किया जा सकता है। इसका उपयोग बीमारी और बीमारी के स्टेज के अनुसार किया जाता है। बात करेंगे profine 100 mg capsule का उपयोग किस रूट से किया जाता है, तो इस कैप्सूल को मुंह द्वारा या वेजाइनल रूट से या मलाशय के अंदर भी डाला जाता है। अब जानेंगे profine 100 mg capsule का उपयोग करने के बाद क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है। तो इसका उपयोग करने के बाद बुखार आ सकता है, थकान महसूस हो सकता है, त्वचा पर लाल चकत्ता और उसमें ईचिंग हो सकता है। कभी-कभी profine 100 mg capsule का उपयोग करने के बाद औरतों को दाढ़ी मूछ आने जैसी समस्या भी हो सकता है। बताए गए दुष्प्रभाव में से कोई भी परेशानी, कोई भी दुष्प्रभाव दिखे तो तुरंत अपने डॉक्टर से मिलें और उनके द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करें। अब जानेंगे profine 100 mg capsule उपयोग करने के दौरान और कौन-कौन si दवाएं नहीं लेना चाहिए। तो मिर्गी रोधी दवा फिनोबार्बिटल का उपयोग नहीं करना चाहिए। साथ ही क्लेरिथ्रोमाइसिन, एट्रोपिन और कार्बामाजेपिन नामक दवा भी उपयोग नहीं करना चाहिए। इस, इसके उपयोग से आपके शरीर पर बुरा दुष्प्रभाव पड़ सकता है। Profine S R hundred M G capsule के बारे में और किसी भी प्रकार के जानकारी के लिए कमेंट कीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।